हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं Vivanta industry limited share की, क्योंकि इससे संबंधित जो 25 तारीख को मीटिंग होनी थी वो फिलहाल होती हुई नजर आई है और उसमें कुछ बहुत बड़े-बड़े निर्णय लिए गए हैं जिसको हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं। अगर हम उस निर्णयों की एक ब्रीफ हिस्ट्री आपको बता दें तो इसमें जो q3 का रिजल्ट जारी कर दिया गया है जिसको हम डिटेल से देखेंगे। साथ ही साथ इसमें फंड रेजिंग से संबंधित भी एक बहुत बड़ा प्लान लेके ये आए हैं और ये हम देखने वाले हैं कि ये फंड रेजिंग करेंगे तो कितने का करने वाले हैं और साथ ही साथ किस माध्यम से करने की ये कोशिश करेंगे उसे भी हम इस वीडियो में देखने की कोशिश करेंगे। और साथ ही साथ ये जो कंपनी है एक बहुत बड़ा लोन उठाने की भी घोषणा करती हुई नजर आई है, तो इसमें हम ये भी देखने का प्रयास करेंगे कि वो लोन कितने का ये उठाते हुए नजर आ रहे हैं। और इसमें जो एक और जो सबसे बड़ा निर्णय लिया गया है वो ये कि जो ड्रोन और एआई से संबंधित जो कंसल्टेंट का ये अपॉइंटमेंट करने वाले थे उन्होंने फिलहाल अपॉइंटमेंट कर दिया है। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं और इन सब जो न्यूज़ें निकल के आई हैं उन्हें एक एक करके डिटेल्स देखने का प्रयास करते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं ये जो 25 तारीख को ये जारी होता हुआ नज़र आया है ये अपडेट, और इसमें कुछ जो निर्णय लिए गए हैं उसके बारे में डिटेल से चर्चा करते हुए यहाँ पे उसकी पूरी डिटेल जानकारी देते हुए नजर आ रहे हैं। तो इसमें जो पहला निर्णय लिया गया है वो इन्होंने जो q3 का रिजल्ट जारी कर दिया है जिसमें कंसोलिडेटेड के साथ साथ स्टैंड एलोन दोनों जो रिजल्ट आया है वो शामिल करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसे हम आगे पूरा डिटेल से देखने वाले हैं। वहीं इसमें जो दूसरी ये न्यूज़ की अगर हम बात करें तो ये 36 करोड़ का एक फंड रेजिंग करने वाले हैं और इस फंड रेजिंग किस माध्यम से करने वाले हैं इसके बारे में ये बता रहे हैं कि ये राइट इशू के माध्यम से ये फंड रेजिंग करने वाले हैं और इसके संबंध में आगे इसके बारे में पूरी डिटेल निकल के सामने आती हुई नज़र आएगी कुछ दिन बाद। और ये जो फंड रेजिंग करने वाले हैं ये टोटल वो 36 करोड़ का ये फंड रेजिंग करने वाले हैं। इसके अलावा जो तीसरी इसमें निर्णय लिया गया तीसरा, वो उसके बारे में ये बताते हुए नजर आ रहे हैं कि इसमें जो ये कंसल्टेंट का निर्धारण होना था ड्रोन लाइसेंस के लिए और रोबोटिक बिजनेस के लिए, तो उसमें ये निर्धारण करते हुए नजर आ रहे हैं। और मिस्टर अतुल जो कपाड़िया साहब हैं जो कि सीईओ है Kunal engineering service as a consultant, उनको ये कंसल्टेंट के रूप में अपॉइंट करते हुए नजर आ रहे हैं। और डायरेक्टर जनरल ऑफ जो सिविल एविएशन है डीजीसीए, वहाँ से ये रेगुलेशन प्राप्त करते हुए नज़र आ रहे हैं। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है Vivanta Industries limited, ये फ़िलहाल अब ऐसा लग रहा है कि ये ड्रोन सेक्टर में एंट्री बहुत धमाकेदार तरीके से ले चुकी है और साथ ही साथ रोबोटिक बिजनेस में भी ये उतरती हुई नज़र आ रही है। और इसमें जो पहला कदम है कि ये बढ़ाते हुए नज़र आ रही है और जो अतुल कपाड़िया साहब हैं उन्हें कंसल्टेंट के रूप में अपॉइंट करते हुए नज़र आ रही है। तो इस न्यूज़ को ध्यान से देखिए, और इससे संबंधित और आने वाले समय में जो भी जानकारियाँ निकल के सामने आएंगी उसे भी हम समय समय पे अपडेट आपको जरूर करेंगे। इसके अलावा एक जो और बड़ी न्यूज़ निकल के सामने आई है वो ये कि ये जो कंपनी है वो 10 करोड़ का ये फिर एक लोन उठाने वाली है, जो कि 8% के पर एनम के दर से इस पे ब्याज पे होगा और ये 5 साल के लिए ये लोन उठा रही है, जिसका टर्न 25 जनवरी 2024 से शुरू हो गया है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है वो चार निर्णय ली है, जिसमें बहुत बड़े-बड़े निर्णय निकल के सामने आए हैं। अब हम अगर बात करें ये जो Q3 का रिजल्ट जारी करी है उसकी, तो इसमें हम देखने वाले हैं कंसोलिडेटेड रिजल्ट की, क्योंकि जो कंसोलिडेटेड रिजल्ट होता है उसमें अदर सब्सिडरी जो भी कंपनियां होती हैं उससे संबंधित भी डेटा शामिल होता है और साथ ही साथ स्टैंड एलोन से संबंधित डेटा भी शामिल होता है। इसलिए हम इसमें कंसोलिडेटेड रिजल्ट को डिटेल से देखने वाले हैं। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये कंसोलिडेटेड रिजल्ट का ही डेटा यहाँ पे दिया गया है और इसमें जो डेटा ये दिया गया है यहाँ पे ये सेगमेंट बता रहा है कि दिसंबर का क्वार्टर जो बीता है 2023 का उसका सेगमेंट है, और ये सितंबर 2023 का क्वार्टर टू का सेगमेंट है, और ये दिसंबर 2022 के क्वार्टर थ्री का सेगमेंट यहाँ पे बताया जा रहा है। अगर इसमें हम सबसे पहले बात करें जो इसका रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन है, अर्थात जो इसका वास्तविक जो जिस बिजनेस में ये काम करती है उससे कितना रेवेन्यू प्राप्त करती है, तो उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्वार्टर थ्री अर्थात दिसंबर 2023 में 1007 लाख का ये टोटल कारोबार करती हुई नज़र आ रही है। वहीं जो पिछले क्वार्टर यानी अगर हम बात करें सितंबर 2023 के क्वार्टर की, तो उसमें ये आठ सौ चौरानवे लाख का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन प्राप्त करते हुए नजर आ रहे थे। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे इसके रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ठीक ठाक वृद्धि दिखाई दे रही है, लगभग 1 करोड़ की। वहीं अगर हम बात करें ईयर ऑन ईयर बेस पे, तो ये दिसंबर 2022 के क्वार्टर में ये 623 लाख का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन प्राप्त करती हुई नजर आई थी, जबकि इस क्वार्टर में अर्थात दिसंबर 2023 के क्वार्टर में 1007 लाख का टोटल ये रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन प्राप्त करती हुई नजर आ रही है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि ईयर ऑन ईयर भी इसमें अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिल रही है, लगभग लगभग 400 लाख की अर्थात 4 करोड़ की वृद्धि दिखाई दे रही है इतनी छोटी सी कंपनी में। तो हमें यहीं पे अगर बात कर लें इसके जो टोटल इनकम प्राप्त हुआ है उसकी, तो दिसंबर 2023 के जो क्वार्टर बीता है उसमें 1007 लाख का टोटल इनकम प्राप्त करती हुई नजर आ रही है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर दिसंबर 2022 में ये 623 लाख का टोटल इनकम प्राप्त करती हुई नजर आई थी, जबकि पिछले क्वार्टर यानी सितंबर 2023 में ये आठ सौ चौरानवे लाख का टोटल कारोबार करती हुई नजर आ रही है। तो यहाँ पे आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर बेस पे भी अच्छा खासा वृद्धि दिखाई दे रही है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे भी लगभग 1 करोड़ की वृद्धि यहाँ पे दर्ज करती हुई नज़र आ रही है टोटल इनकम में। चूँकि आप जानते हैं कि जब भी कोई कंपनी कारोबार करती है तो इनकम प्राप्त करती है तो साथ में उसके कुछ खर्चे भी होते हैं। तो अब हम इसके बात करेंगे इसके टोटल एक्सपेंस की। तो इसका जो टोटल एक्सपेंस यहाँ पे दिखाई दे रहा है क्वार्टर थ्री यानी दिसंबर 2023 के क्वार्टर थ्री में ये नौ अस्सी लाख के आसपास दिखाई दे रहा है, जबकि पिछले साल दिसंबर 2022 के क्वार्टर में ये 522 लाख के आसपास था। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसके जो टोटल एक्सपेंस है उसमें अच्छी खासी वृद्धि देखने को मिल रही है, जबकि क्वार्टर क्वार्टर बेस पे अगर बात करें तो ये 826 लाख का टोटल एक्सपेंस करती हुई नजर आई थी सितंबर 2023 के क्वार्टर में, जो कि बढ़ के इस क्वार्टर में 980 लाख पे पहुंचती हुई दिखाई दे रही है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जिस हिसाब से इनकम में वृद्धि हुई थी उसी हिसाब से यहाँ पे टोटल एक्सपेंस में भी वृद्धि होती दिखाई दे रही है, न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे। और ये जो टोटल एक्सपेंस बढ़ा है, आगे चल के जब हम डेटा भी इसमें देखेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें इसके जो टोटल प्रॉफिट हुआ होगा, जो नेट प्रॉफिट हुआ होगा, उस पर भी ये टोटल एक्सपेंस असर डालता हुआ दिखाई देगा। अब हम अगर बात करें टैक्स देने से पहले इसके प्रॉफिट या लॉस की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि क्वार्टर थ्री के जो बीता है दिसंबर 2023 का, उसमें ये टोटल 28 लाख का प्रॉफिट करती हुई नजर आ रही है, जबकि पिछले साल सेम क्वार्टर अर्थात दिसंबर 2022 में ये एक करोड़ का टोटल प्रॉफिट करती हुई नजर आ रही थी। तो इस हिसाब से आप देखिए कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसके प्रॉफिट में अच्छी खासी कमी दिखाई दे रही है, जबकि अगर हम बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे तो ये अड़सठ लाख का टोटल प्रॉफिट बिफोर टैक्स प्राप्त करते हुए नज़र आ रही है सितंबर 2023 के क्वार्टर में, जो कि घट के दिसंबर 2023 के क्वार्टर में ये 28 लाख पे पहुंचता हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि ये जो कंपनी है इसमें टोटल एक्सपेंस में बहुत ज़्यादा वृद्धि होने के कारण ये जो डेटा है आपका पूरा बदलता हुआ नज़र आ रहा है। अगर ये कंपनी अपने एक्सपेंस पे अच्छा खासा कंट्रोल कर लेती तो ये जो डेटा आप देख रहे हैं ये फ़िलहाल कुछ और दिखाई देता, और इसमें जो क्वार्टर थ्री में ये इसमें कमी आई है इसके प्रॉफिट बिफोर टैक्स में, वो फ़िलहाल बढ़ती हुई दिखाई देती। अगर बात कर लें प्रॉफिट फॉर द पीरियड की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जो प्रॉफिट फॉर द पीरियड होता है वही नेट प्रॉफिट होता है, वही वास्तविक प्रॉफिट भी कहा जाता है, जिसमें जो टैक्स होता है उसके साथ साथ अदर जो भी खर्चे होते हैं और अदर जो भी चीज़ें होती हैं उसको शामिल करके फिर ये नेट प्रॉफिट निकाला जाता है या फिर प्रॉफिट फॉर द पीरियड निकाला जाता है। तो अगर हम बात करें इसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि इस क्वार्टर में चूँकि एक्सपेंस में अच्छी खासी वृद्धि दिखाई दी थी, इसलिए इसका प्रॉफिट फॉर द पीरियड भी घटता हुआ नजर आ रहा है। न केवल ईयर ऑन ईयर बेस पे ये घट रहा है बल्कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे भी घटता हुआ नजर आ रहा है। अगर ईयर ऑन ईयर बेस की बात करें तो ये 100 लाख से घट के 28 लाख पर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है दिसंबर 2022 की तुलना में दिसंबर 2023 में, जबकि क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर बात करें तो सितंबर 2023 की तुलना में ये दिसंबर तेईस में ये अड़सठ लाख से अट्ठाईस लाख पे पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। हम अगर बात कर लें इसके अर्निंग पर शेयर की, तो चूंकि अभी हमने ऊपर डेटा देखा कि जिसमें इस, एक्स, इसके एक्सपेंस में अच्छी खासी वृद्धि देखी गई, जिसका प्रभाव इसके प्रॉफिट फॉर द पीरियड अर्थात नेट प्रॉफिट पे भी देखने को मिला। तो और अब हम देखेंगे कि जो इसका अर्निंग पर शेयर है वो कैसा इस रिजल्ट को दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो यहाँ पे आप देखिए जो अर्निंग पर शेयर बता रहा है कि ईयर ऑन ईयर बेस पे इसके अर्निंग पर शेयर में अच्छी खासी कमी दिखाई दे रही है और ये जीरो पॉइंट वन जीरो से घट के जीरो पॉइंट जीरो टू पे पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। वहीं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेस पे अगर हम बात करें तो जीरो पॉइंट जीरो फाइव से घट के ये जीरो पॉइंट जीरो टू पे पहुंचता हुआ नज़र आ रहा है। तो कुल मिला जुला कर अगर हम बात करें तो ये जो कंपनी है रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन के स्तर पे तो बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस करती हुई नज़र आई है, लेकिन ये अपने एक्सपेंस पे कंट्रोल न कर पाने के कारण ये कंपनी फ़िलहाल जिस हिसाब से रिजल्ट पेश करना चाहिए था, जिस हिसाब से मार्केट एक्सपेक्टेशन लगा के बैठा था, वो रिजल्ट पेश नहीं कर पाई है। इसलिए अब जब अगला ट्रेडिंग सेशन खुलेगा सोमवार को, उस दिन देखना दिलचस्प होगा कि मार्केट इस रिजल्ट को कैसे लेता है। अगर पॉजिटिव लेता है तो इस कंपनी में जो फ़िलहाल अपर सर्किट लगा हुआ है वो कंटिन्यू होता हुआ दिखाई देगा, लेकिन अगर ये निगेटिव लेता है तो इस कंपनी में ये मान के चलिएगा कि मार्केट को ये रिजल्ट हालांकि बिल्कुल भी पसंद नहीं आया है। हालांकि जहां तक मेरा मानना है कि इस ये जो रिजल्ट है ये भले ही उतना बढ़िया नहीं दिखाई दिया है, लेकिन इसमें जो तीन डेवलपमेंट निकल के सामने आए हैं, चाहे वो फंड रेजिंग से संबंधित डेवलपमेंट हो या फिर ड्रोन और जो रोबोटिक बिजनेस से संबंधित डेवलपमेंट हो या फिर लोन से संबंधित डेवलपमेंट है, उसके कारण सोमवार को इसमें अच्छी खासी तेज़ी देखने को भी मिल सकती है। लेकिन यहाँ पे आपको एक डिस्क्लेमर देना चाहेंगे कि ये जो वीडियो है सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए है, आपको जानकारी देने के लिए है, इसलिए इस वीडियो को देख के कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से बचें। आप जब भी इन्वेस्टमेंट करिए अपने वित्तीय सलाहकार से संपर्क करते हुए तभी इन्वेस्टमेंट करिए और इस कंपनी के बारे में पूरा एनालिसिस करने के बाद ही इन्वेस्टमेंट करने का प्रयास करिए, ताकि आपका पैसा और रिटर्न दोनों सुरक्षित रहे और साथ में आपका भविष्य भी। अब हम अगर बात करें कि ये जो 10 करोड़ का ये लोन उठा रहे हैं आठ परसेंट के ब्याज दर से, पर एनम के ब्याज दर से, वो कहाँ से उठा रहे हैं, तो इसके बारे में ये जो लेंडर है वो Winfra green project private limited है, जो कि इसको लोन देता हुआ नजर आ रहा है। और बारोवर यानी लेन जो लोन ले रहा है वो कौन है, वो Vivanta Industries limited है। और ये जो लोन बताया जा रहा है अनसिक्योर लोन है और टोटल अमाउंट इसका जो बताया जा रहा है ये दस करोड़ का बताया जा रहा है। और ये जो डेट ऑफ एजुकेशन अब जो एग्रीमेंट हुआ है वो पच्चीस जनवरी को होता हुआ नज़र आया है, अर्थात इसी दिन से ये इनका दस, दस करोड़ का जो लोन पास हुआ है वो उसका डेट निर्धारित होता हुआ नज़र आया है। और ये जो इंफ्रा जो ग्रीन प्रोजेक्ट है प्राइवेट लिमिटेड है, इसके बारे में अगर हम बात करें तो ये यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो कंपनी है।
Vivanta industry limited, इसी की जो प्रमोटर हैं उन्हीं की ये company B G P P L जो लेंडर है वो दिखाई दे रही है, जो कि जो वी आई एल यानी Vivanta Industries limited है उसके प्रमोटर के पास इसका सौ परसेंट होल्डिंग दिखती हुई दिखाई दे रही है। अब हम अगर बात कर लें यहीं पे इसके चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जब 25 तारीख को मार्केट बंद हुआ है तो इसमें अप डाउन दिखाते हुए लास्ट में 5% का अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया था, क्योंकि 25 तारीख को ही इसका रिजल्ट का अनाउंसमेंट होना था। और ये जो पाँच परसेंट का अपर सर्किट लगता हुआ नजर आया है, चूँकि आप जानते हैं कि ये जो रिजल्ट आया है वो मार्केट बंद होने के बाद आया है, तो इसका जो प्रभाव होगा वो तो सोमवार को देखने को मिलेगा। लेकिन इस जो भी निर्णय इसमें लिए गए हैं उससे बस यही लगता है कि हो सकता है कि सोमवार को जब मार्केट खुले तो ये पाँच परसेंट का जो अपर सर्किट इसमें लगा है वो कंटिन्यू होता हुआ नजर आए। वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि इसमें पिछले पाँच दिनों में छः परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल कर दिया है, एक महीने में दस परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न, जबकि छः महीने की बात करें तो एक परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के देता हुआ नजर आ रहा है। वहीं अगर हम बात करें एयरटेल डेट की तो ये, ये लगभग दो परसेंट का पॉजिटिव रिटर्न निकाल के देती हुई नजर आई है, जबकि एक साल की अगर हम बात करें तो ये पैसे को एक सौ पचपन परसेंट बढ़ा दिया है। जबकि अगर हम मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी बीएसई पे दो रुपये सत्रह पैसे पे दो हज़ार अठारह में, तब से लेके अभी तक एक सौ तैंतीस परसेंट का रिटर्न निकाल के देती हुई नज़र आई है। लेकिन ये जो कंपनी है जिस क्षेत्र में एंट्री करती हुई नज़र आ रही है, रोबोटिक्स और ड्रोन सेक्टर है उसमें, साथ ही साथ ईवी चार्जिंग सेक्टर है उसमें, तो इसका भविष्य भी पलटने की क्षमता रखता है। तो आने वाला समय में अब ये देखना दिलचस्प होगा कि ये जो कंपनी है किस प्लान के तहत काम करती हुई नजर आती है, और जब ड्रोन के साथ साथ जो ईवी चार्जिंग क्षेत्र में ये एंट्री लेती हुई नजर आएगी तो उसके संबंध में क्या-क्या ये निर्णय लेते हुए नजर आ, आती है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो के जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।